हाय गाइस, तो कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। सो गाइस, तो आज हम एक नई स्टोरी के साथ आए हैं जो कि बहुत मज़ा आएगा। इस, इस स्टोरी में हम सीखेंगे नए नए वर्ड्स की मीनिंग, बेसिक इंग्लिश पढ़ना सीखेंगे एंड उसकी मीनिंग भी सीखेंगे, प्रोनाउंसिएशन सीखेंगे। तो चलिए गाइस, वीडियो को बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। और यदि हमारी ये स्टोरी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर करके कमेंट्स भी ज़रूर कीजिए कैसी लगती है हमारी नई नई स्टोरी। और आपको इंग्लिश सीखने के लिए जो बेसिक वर्ड होते हैं और उनकी मीनिंग होती है, प्रोनाउंसिएशन होते हैं, वो सब भी इस स्टोरी के माध्यम से कवर होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Lesson 12, the magic porridge pot. Magic means होता है जादू, पोरिज मीन्स होता है खिचड़ी, पोट मीन्स होता है पात्र या बर्तन, पोरिज मीन्स होता है खिचड़ी। यदि आपको इससे पहले खिचड़ी की इंग्लिश मीनिंग पता रही होगी या फिर नहीं रही, रही होगी तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो हम इसका मीनिंग जानते हैं। मैजिक मीन्स जादू, तो जादुई खिचड़ी का पात्र। इस पाठ का नाम है जादुई खिचड़ी का पात्र। Once there was a little girl name Tara, named Tara. Once मतलब एक बार, देयर मीन्स होता है वहाँ और सामने में लगा तो इसका मीनिंग वीनिंग नहीं निकालते हैं। वाज मीन्स था, ए मीन्स एक, लिटिल मीन्स छोटी, गर्ल मीन्स लड़की, नेम्ड नाम तारा। तो एक बार की बात है, there was a little girl named Tara, एक छोटी लड़की जिसका नाम तारा था, एक छोटी लड़की थी जिसका नाम तारा था। शी लिव्ड, वह रहती थी, with her mother, with her mother अपने माँ के साथ। शी मीन्स वह, लीव मीन्स होता है रहना, विद के साथ, हर मीन्स अपने, मदर माँ, मदर मीन्स होता है माँ। सो, तो she lived with her mother, वह अपनी माँ के साथ रहती थी, वह अपनी माँ के साथ रहती थी। They were very poor, they means वे, वर मीन्स थे, वेरी मीन्स बहुत, पुअर मीन्स गरीब। दे वर वेरी पुअर, वे बहुत गरीब थे। वन डे, एक दिन, she went to a forest, forest, she means वह, वेंट मीन्स जा गई, to a forest, forest means होता है जंगल। तो एक दिन वह जंगल की ओर गई, एक जंगल की ओर गई। There she met an old man, there means वहाँ, शी मीन्स वह, मेट मीन्स मिली, ए एन मीन्स होता है एक, ओल्ड मीन्स होता है बूढ़ी, पुराना, वीमेन मीन्स होता है औरत। तो वह एक बूढ़ी औरत से मिली। जो तारा है वह जंगल की ओर गई तो वह एक बूढ़ी औरत से मिली। The old women gave her a pot. Old women बूढ़ी औरत, गेव, गेव मीन्स होता है दिया, हर मीन्स उसे, अ पोट एक बर्तन, बूढ़ी औरत ने उसे एक बर्तन दिया। शी सेड और उसने कहा, शी सेड उसने कहा, this is a magic pot. This means यह, इज मीन्स है, ए मीन्स एक, मैजिक मीन्स होता है जादू और पॉट मीन्स होता है बर्तन या पात्र। तो यह एक जादुई बर्तन है। इट विल कुक, इससे खाना बना बनाएंगे, यह खाना बनाता है या इसमें खाना बनता है। Porridge for you when you say, when you say जब तुम कहोगी, जब तुम कहोगी। कुक पॉट कुक, खाना बनाओ बर्तन खाना बनाओ। व्हेन मीन्स जब होता है और सामने आया तो कब होता है, बीच में है तो इसका मतलब हो जाएगा जब। तो व्हेन मीन्स जब, यू तुम, से मीन्स कहना, तो जब तुम कहोगी कुक पॉट कुक, खाना बनाओ। कुक मीन्स होता है खाना पकाना या बनाना, पॉट मीन्स बर्तन, तो खाना बनाओ बर्तन खाना बनाओ। तो क्या होने लगेगा कि को, ये पोरिज खिचड़ी, खिचड़ी तुम्हारे लिए खाना बनाने लगेगा। जब तुम कहोगी कुक पॉट कुक, तब इस बर्तन में खिचड़ी पकने लग जाएगा, बनने लग जाएगा, तुम्हारे लिए खिचड़ी बनने लग जाएगा। It will stop making porridge when you say, और जब तुम कहोगी stop pot stop, stop means होता है रुकना या रोकना। जब तुम कहोगी रुको पात्र रुको, तब यह खिचड़ी बनाना बंद कर देगा, तब यह खिचड़ी बनाना बंद कर देगा। इट विल स्टॉप मेकिंग, तब यह खिचड़ी बनाना बंद कर देगा। Tara was very happy, Tara बहुत खुश थी। हैप्पी मीन्स खुश, वेरी मीन्स बहुत, वाज मीन्स था, थे, थी, तो तारा बहुत खुश थी। She ran to her mother, वह अपनी माँ के पास दौड़ी, भागी, वह अपनी माँ की ओर भागी। एंड सेड और कहा, और कहा, मदर माँ, we will no longer be hungry, we will no longer, अब हम बहुत समय तक भूखे नहीं रहेंगे। तारा ने अपनी माँ से कहा, माँ अब हम बहुत समय तक भूखे नहीं नहीं रहेंगे। हंग्री मीन्स होता है भूखा होना, नो लॉन्गर, लॉन्गर मीन्स लंबा, ये बहुत टाइम तक, वी मीन्स हम, अब हम बहुत समय तक भूखे नहीं रहेंगे। As I have got a magic pot, यहाँ बीच में एज का यूज हुआ है तो यहाँ पास के लिए होगा।
बिकॉज, बिकॉज यहाँ पास इसका मीनिंग बिकॉज हो जाएगा क्योंकि, सॉरी यहाँ पास क्योंकि इसका मीनिंग होगा, क्योंकि I have got, I have मेरे पास है, अ मैजिक बॉ, अ मैजिक पॉट मेरे पास एक जादुई पात्र है, मेरे पास एक जादुई पात्र है। Tara said to the pot, Tara pot को कहती है कुक पॉट कुक, तारा बर्तन को कहती है cook pot cook pot cook, खाना बनाओ पात्र खाना बनाओ। And the pot cooked porridge, और जो बर्तन है वो खाना बना, बना देता है या बनाना शुरू कर देता है। Her mother was very happy and they both ate porridge. Her mother उसकी माँ, वाज वेरी हैप्पी बहुत खुश थी, उसकी माँ बहुत खुश थी। एंड और दे बोथ वे दोनों, बोथ मीन्स होता है दोनों, दे मीन्स वे, वे दोनों, एट मीन्स खाए, ईट मीन्स होता है खाना, ये सेकंड फॉर्म है यानी यहाँ पास हो जाएगा खाए। पोरिज वे दोनों खिचड़ी खाए, पोरिज, पोरिज मीन्स होता है खिचड़ी, तो वे दोनों खिचड़ी खाए। वन डे एक दिन, when Tara had gone out, एक दिन जब तारा अपने घर से, ए, बाहर कहीं, कहीं बाहर गई हुई थी, गो, गोन आउट मीन्स यानी कि बाहर गई हुई होना, कहीं गई थी Tara. When mother felt, her mother, her mother felt उसकी माँ महसूस की, हंगरी उसकी माँ बहुत भूखी थी, हंगरी मीन्स भूखी। तो एक दिन तारा जब अपने घर, घर में नहीं थी, कहीं बाहर गई हुई थी, तब उसकी माँ को बहुत भूख लगी। शी सेड टू पोट, उसने पोट बर्तन से, बर्तन को कहा, कुक पॉट कुक, खाना बनाओ बर्तन खाना बनाओ। The pot started cooking porridge, और बर्तन खाना बनाना शुरू कर देता है। स्टार्टेड मीन्स शुरू करना, कुकिंग मीन्स खाना बनाना, पोरिज खिचड़ी, तो बर्तन खिचड़ी पकाना शुरू कर देता है। जब उसकी माँ भूखी होती है और वो बर्तन को खाना बनाने के लिए बोलती है पात्र को, तब वो खाना बनाने लगता है, पात्र शुरू कर देता है खाना बनाना। उसके बाद after eating it her mother said, और खाना खाने के बाद, आफ्टर, आफ्टर मीन्स हो, होता है के बाद, तो खाना खाने के बाद हर मदर उसकी माँ सेड, उसकी माँ ने कहा, डू नॉट कुक पोट, खाना मत बनाओ पात्र। But the pot went on cooking, परंतु जो बर्तन है वो खाना बनाना नहीं रोक रहा था, बर्तन है जो खाना बनाना नहीं रोक रहा था। सून द पोरिज, बहुत जल्द ही खिचड़ी started spilling on the floor. Soon means होता है जल्दी, स्टार्टेड शुरू हुआ, शुरू करना ये शुरू किया। स्पिलिंग, स्पिलिंग मीन्स होता है फैलना, गिरना। ऑन पर, फ्लोर मीन्स होता है फर्श। तो soon the porridge started spilling on the floor, बहुत जल्द ही खिचड़ी नीचे गिरना, फर्श पर नीचे गिरना शुरू हो गया। मदर कॉल्ड आउट अगेन, फिर माँ ने पुनः कहा, पुनः कहा, अगेन मीन्स पुनः कहा, वेट रुको, do not cook any more, अब ज़्यादा मत बनाओ, रुको पात्र, अब ज़्यादा खाना मत बनाओ, ऐसे उसकी माँ बोलती है पोट से, बर्तन से। But the pot did not stop, परंतु जो बर्तन है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा था, यानी कि खाना बनाना नहीं रोक रहा था। Mother ran out of the house and mother, mother उसकी माँ जो तारा की माँ थी, माँ अपने घर के बाहर दौड़ी। आउट मीन्स बाहर, रैन मीन्स दौड़ी, तो वह अपने घर के बाहर दौड़ी। And the porridge followed her, और जो खिचड़ी बनाने का पात्र था उसके पीछे पीछे जाने लगा। फॉलो मीन्स होता है अनुसरण करना या पीछे पीछे भागना जाना। पोरिज, तो उसकी माँ जब अपने घर के बाहर दौड़ी तो जो वो खिचड़ी का पात्र है वो उसके पीछे पीछे भी आने लगा। Soon there was porridge everywhere, बहुत जल्द ही जो वो खिचड़ी था वो हर कहीं हर जगह फैल गया, हर जगह गिर गया, फैल गया, एवरीवेयर हर जगह फैल गया। The whole village, whole means होता है पूरा, विलेज मीन्स गांव, सो इट पूरा गांव इस दृश्य को देख रहा था। They ran to eat the porridge, और वे गांव के सभी लोग खिचड़ी खाने के लिए दौड़े, वे गांव के सभी लोग खिचड़ी खाने के लिए दौड़े। They ran to eat the porridge, वे गांव के सभी लोग खिचड़ी खाने के लिए दौड़े। When Tara came back, जब तारा वापस आई, केम बैक मीन्स मीन्स होता है वापस आना, जब तारा वापस आई, सी सा उसने देखा, that the rose road was full of porridge, उसने देखा जब तारा वापस आई तो उसने देखा कि पूरा रास्ता, पूरे रास्ते में खिचड़ी भरा हुआ है, पूरे रास्ते भर खिचड़ी भरा हुआ है, फुल ऑफ पोरिज, पोरिज से भरा हुआ है, खिचड़ी से भरा हुआ है। सी रैन होम, वह अपने घर की तरफ दौड़ी, as fast as fast as she could, वह अपने घर की ओर जितनी हो, जितनी हो सकी उतनी तेजी से दौड़ी। शी हर्ड हर मदर, उसने अपनी माँ को चिल्लाते हुए सुना। शाउट मीन्स होता है चिल्लाना। She heard her mother shout, उसने अपनी माँ को चिल्लाते हुए सुना। Tara the pot is cooking and it will not stop, Tara पात्र खाना बना रहा है, and it will not stop, और रुक नहीं, रुकने, रुकने का नाम नहीं ले रहा है, यानी कि नहीं रुक रहा है।
The Tara called out, तो तारा ने कहा, तारा ने कहा, स्टॉप पोट स्टॉप, रुको पात्र रुको। And it it stopped cooking porridge. फिर उसके बाद जब तारा कहती है स्टॉप पोट स्टॉप, तब वो जो कुक, कुक कर रहा था वो पात्र खिचड़ी बना रहा था वो रुक गया। Tara called out stop pot stop and it stopped cooking porridge. Tara ने जब कहा रुको पात्र रुको, तब पोरिज बनना, बनाना पात्र रोक देता है। सो फ्रेंड्स, तो कैसी लगी हमारी ये स्टोरी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना और पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। चलिए, मैजिक जादू, वेट इंतज़ार करना, पोरिज खिचड़ी, any more, any more means होता है बहुत अधिक, यहाँ पास नहीं लिखी हूँ मैं। पोट मीन्स होता है बर्तन, फॉलो मीन्स होता है अनुसरण करना या पीछे पीछे आना, वंस मीन्स होता है एक बार, एवरीवेयर मीन्स होता है हर कहीं, लिटिल मीन्स होता है छोटा, होल मीन्स होता है पूर्ण या पूरा, लीव मीन्स होता है रहना, विलेज मीन्स होता है गांव, मदर मीन्स माँ, सॉ मीन्स देखना, दे मीन्स वे, कम कम बैक मीन्स होता है वापस आना, वेरी मीन्स, वेरी मीन्स बहुत, रोड मीन्स रास्ता, पुअर मीन्स गरीब, फुल मीन्स पूरा, वर मीन्स थे, हर्ड मीन्स सुना या सुनी, वन डे एक दिन, शाउट मीन्स चिल्लाना या चिल्लाई, फॉरेस्ट मीन्स जंगल, मेट मीन्स मिला, ओल्ड वीमेन मीन्स बूढ़ी औरत, गेव मीन्स दिया, दिस मीन्स यह, कुक मीन्स पकाना, व्हेन मीन्स जब, स्टॉप मीन्स रोकना, मेक मीन्स बनाना, हैप्पी मीन्स खुश होना, वी मीन्स हम, लॉन्ग मीन्स लंबा, हंग्री मीन्स भूखा, बोथ मीन्स दोनों, फेल्ट मीन्स महसूस किया, स्टार्ट मीन्स शुरू करना, सून मीन्स जल्दी, स्पिल मीन्स होता है फैलना या गिरना, फ्लोर मीन्स होता है फर्श। सो आई होप गाइस आप लोगों को हमारी ये वीडियो में जितने भी हम बेसिक word meaning बताए हैं उसकी वो ज़रूर आपको समझ में आया होगा, पढ़ने में आसानी हुई होगी यदि आप पढ़ रहे होंगे इसको तो। तो सो गाइस, तो आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसी लगती है हमारी ये वीडियो और आपको और किस प्रकार की वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो गाइस, तो यदि हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही हम प्रत्येक word meaning वाली स्टोरी सहित वीडियो हम आपके मोबाइल तक जो भी वीडियो बनाएं वो सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुंच, पहुंच जाए। सो गाइस, तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।